माता पिता के बाद अगर कोई आपको सही मार्ग दिखाता है तो वो होता है शिक्षक। परिवार जिन बच्चों को अपनी आंखों से दूर नहीं कर सकते, वो शिक्षक के साथ बच्चों को महफूज महसूस करते हैं और इसी भरोसे वो पूरा दिन अपने बच्चों को स्कूल छोड़ देते हैं। इतना ही नहीं, माता पिता जिन बच्चों को खुद से दूर नहीं कर सकते, वो पिकनिक के नाम पर शिक्षकों के भरोसे जाने भी देते हैं। लेकिन परिवार के भरोसे को तार तार करने का एक मामला सामने आया है। नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। जी हां, सही सुना आपने, जिन शिक्षकों के हाथों बच्चों का भविष्य ही नहीं सुरक्षा भी होती है, वो शिक्षक जब भरोसा तोड़ दे तो क्या आप अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजने से पहले अध्यापकों पर भरोसा कर पाएंगे? हम बात कर रहे हैं मेरठ के उस परिवार की जिसका विश्वास टूटा है। इतना ही नहीं, गुरु और शिष्य के रिश्ते को भी तार तार कर दिया गया। मेरठ में एक सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल पर 10वीं क्लास की छात्रा के साथ rape करने का मामला सामने आया है। प्रिंसिपल ने कथित तौर पर 17 साल की छात्रा को नशीला पदार्थ देकर उसके साथ rape किया। आरोप है कि प्रिंसिपल ने छात्रा को फेल करने और जान से मारने की धमकी भी दी। ये स्कूल मेरठ के ग्रामीण इलाके में है। जानकारी के मुताबिक आरोपी प्रिंसिपल 23 नवंबर को 9 स्टूडेंट्स को vrindavan के टूर पर ले गया था, जहां उसने 2 कमरे लिए। एक कमरे में 8 छात्राएं रुकी, जबकि दूसरे कमरे में आरोपी कथित तौर पर नाबालिग के साथ रहा। आरोप है कि प्रिंसिपल ने इसी दौरान छात्रा के खाने में नशीला पदार्थ मिला दिया और फिर उसके साथ दुष्कर्म किया। जब छात्रा rape का विरोध कर रही थी तो आरोपी ने उसे एग्जाम में फेल करने और जान से मारने की धमकी दी। पुलिस के मुताबिक नाबालिग छात्रा 24 नवंबर को अपने घर लौट गई। कुछ दिनों तक उसने किसी को भी घटना की जानकारी नहीं दी। बाद में उसने अपने परिवार के सदस्यों को सब कुछ बता दिया, जिसके बाद लड़की के पिता ने 10 दिसंबर को शिकायत दर्ज करवाई। शिकायत के आधार पर पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने प्रिंसिपल के खिलाफ आईपीसी की धारा 376 rape और पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया है और पुलिस vrindavan जाकर भी जांच करेगी। बता दें, आरोपी प्रिंसिपल फरार चल रहा है, लेकिन सवाल कई खड़े होते हैं कि जब रक्षक ही भक्षक हो जाए, मार्गदर्शक ही भविष्य से खिलवाड़ करे, तो आखिर लोग भरोसा किस पर करेंगे? बच्चों को अपनी नजरों से दूर कैसे करेंगे? खुले आसमान में पंख कैसे फैलाने देंगे लोग अपने बच्चों को? अपराध की कई घटनाएं आए दिन घटित होती हैं। हमारे आसपास ऐसी कई घटनाएं आती हैं जिनसे हमारे होश उड़ जाते हैं। हम आपको उन्हीं घटनाओं से रूबरू करने के लिए, आपको सतर्क करने के लिए ऐसी ही खबरें लाते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए AajKiKhabar.